सिये देश में बस रहे लाखो सर्णार्थियों को नियाई देने का और अधिकार देने का कारे जो विभाजन हुआ तब बांगला देश में 27 प्रत्रत हिंदू था 27 प्रत्रत आज 9 प्रत्रत कहां गया जब ने धर्म परिवर्तन कराया गया है आतांक की फेक्टरी जी सोच के कारण चन्मित थी जी सोच के कारण चलती थी वो सोच को पोशन करने वाला धाराक 370 नरेंद्र मोदी जी ने नाबोश करते देश बर के सवनार्थी भाईयों बेनों को अपील करना चाता हूं इंडिय अलाइंस से कॉंग्रेस और उनके साथ ही गुम्रह करेंगे मत डरना भर से कई जिलों से आये हुए सवना थी अब तक कहलाते थे आज से भारत माता के परिवार में आप लोग सामी हो जाएंगे ऐसे मेरे प्यारे भाईयों और बेनों आप सभी का स्वागत ही मित्रों आज मेरे जैसे समाथ जीवन के कार्यकरता के लिए एक बहुत भावुक्षन है क्योंकि यह सिर्फ देश के लाखों लोगों को देश में बस रहे लाखों लोगों को नागरिट्या देने का कार्यकर नहीं है सिये देश में बस रहे लाखों सरनार्थियों को नियाई देने का और अधिकार देने का करें और पास्ट में भारत सरकार जो कॉंग्रेस पार्टी और इनके साथियों ने चलाई इनकी तुष्टी करण की नीती के कारण सन 47 से लेकर 2014 तक जो लोग देश की सरन में आएं उनको एतिकार नहीं बिला, उनकी प्रताधना पनोसी देशों में तो हुई क्योंकि वो हिंदु थे, जैन थे, बाउत थे, सीख थे मगर उनकी प्रताधना अपने देश में भी हुई, यहां पर भी हुई लाखों करोरों लोग तीन-तीन पीडिया हो गई निहाई के लिए तरस्ते रहे मगर ए इंडी एलाइंस की थुष्टी करण की निती ने इस शर्नार्थियों को निहाई नहीं दिया और भर्धिय जन्ता पार्टी की नेता नरेंद्र मोधी जी ने इनको निहाई देने का रहे मैं आज C.A. के बारे में थोड़ा डिटेल बटाना चाहिए C.A. क्यूं लाना पड़ा है किसी भी देश का विभाजन धर्म के अधार पर नहीं ही होना चाहिए मगर भारत का विभाजन आजादी लेते वक्त दर्म के अधार पर किया गया और जब भारत का विभाजन धर्म के अधार पर किया तब भायानक दंगे हो रहे स्वाभाविक था हूंगे मगर विज्यूलाइज नहीं कर पाएं अभी अभी 14 अगस्त को ही पूरे देश ने विभाजन विभीशिका दिन मनाने का काम किया है भारत के करोड़ों लोग ये भूल नहीं सकते कितनी पारावार वेदना जो हिंदू बहुत जीग जैन पाकिस् अफगानिस्तान बांगलादेश में रहते थे उनको सायन करनी पड़ी हम नहीं बुर से परिवार के परिवार उजड़ गए करोड़ों पती अरपों पती हमारे गांधी दाम में रोर पर आकर सबजी बेचने के लिए मजबूर हो गए है इससे ज्यादा अत्याचार पूरे दुनिया में कहीं नहीं है और उसवत विवाजन का भैसना तो किया मगर जब परिणाम आने लगे कॉंग्रेस के सभी नेताओं ने वादा किया था कि पड़ों सी देशों से जो सणाती आते हैं हिंदू आते हैं बहुत आते हैं सीख आते हैं जैन आते हैं उनको नागरिता दी चाहेगी अपको भारत अपने यहां स्वागत करेगा करना भी चाहिए था बड़ा उचीत नेनय कोंग्रेस के नेताओं ने लिया था वगर जैसे जैसे चुनावाया वो नेनय से मुकरते गए संसेतालिस में किया हुआ वादा अड़तालिस में किया हुआ वादा पचास में किया हुआ वादा जवाला नेरू ने किया हुआ अदा मातमा गांदी का आवान वह सब भुला दिया गया क्यों कि उनको लगा इनको नागरिक्ता देंगे तो हमारी वोट में एक नाराज हो जाएगी और थुष्टी करण के कारण यह लाखों करोड़ों लोगों को नागरिक्ता से बंचित बहुत से बड़ा कोई पाप नहीं हो सकता है इससे बड़ा कोई पाप, वो वहाँ से भाग कर आए, प्रतार्ना जेल कर आए, अपना परिवार कई लोगों ने गवाया, कई माताओं बेहनों के साथ धत्याचार किये गए, करोडों की संपति छोड़ कर आए, और यहाँ आए, यहाँ उनको नागृत्ता भी नहीं, 47 से मूदी जी प्रधान मंत्री बने तब तक, 47 से 19 और 19 से 24 यात्रा इस देश का इतियास हमेशा आए, आज इस मंद से, जिन जिन लोगों ने सरकारे चलाए, उनको पूछना चाहता हूं, क्या दोस्त था इन लोगों का, जो अपनी बेहन बेटियों को बचाने के लिए आए, अपनी संपति को, अपने धर्म को, अपने स्वमान को बचाने के लिए आए, वो क्यों भारत के नागृत्त नहीं बचते, एक और तो सिमा से आपने घुसपेट कराई, करोरों घुसपेटियों को आने दिया, अवहीं दूप से उनको नागरिक बना दिये और जो कानून को मानते हैं आपको application की उनको कहते हैं कानून में इसकी चगर नहीं है कानून लोगों के लिए होता है कानून के लिए लोग नहीं होते हैं हमने 2014 में वादा किया था कि अगर भारतिय जनता पार्टी को mandate मिला तो हम CA और 2019 में CA लेकर आए और करोणों हिंदू करोणों चैन बहुत सीख जिनको न्याय नहीं मिला था उनको न्याय देने की सुरुआ थी मैं आज इस मन्च से पश्टता से कहना चाहता हूं मैं काफी समय चुप रहा हूं यह कानून पारित हुआ था 19 में 19 में कानून पारित होने के बाद भी सबको भढ़काया गया किसे मुसल्मानों को न्याय होगा मुसल्मानों की नागरिता चली जाएगी मैं अग्पीर से स्पष्ट करना चाहता हूं मेरे मुस्लिम भायों वेनों के लिए ये कानून में किसी की नागरिक्ता लेने की कोई प्रोवीजन नहीं है ये कानून नागरिक्ता देने का कानून है अभी हमने दी इनके चेहरे देखिए हमारे ही देश के लोग हमारे ही देश में निराश्रित बनकर रह गए इससे बड़ा दूर्भाग्या और विडमना क्या हो सकते हैं इतने सालों तक तुरुष्टी करण की नितिक के कारणे नहीं हो पाया था नरेंद्र मोदी जी ने 19 में कानून लाने का फैसला दिया और मुझे संसत में वो कानून को पारित करने के लिए रखने का सोपा दिया 19 में कानून पारित होते हुए भी आज एक 188 परिवार या खुशाल खड़े हैं क्यूं नहीं मिला भी 19 से जोबी साबको देश में दंगे कराएगी अर्प संखकों को बढ़काया गया है पर मैं आज पश्टतार के साथ कहना चाहता हूं यह फाय फैलाई गई की कानून से किसी की नागरिक्ता नहीं जाती हिंदू बहुत सीख जैन जो सर्णार थी मेरे भाईबे नाये हैं उनको नागरिक्ता और संद्मान देने का कारेक्रम है अथिकार और आज भी कुछ राजे सरकारे हैं जो लोगों को गुमराह कर रहे हैं मैं मंत से देश बढ़के सरनार्थी भाईयों को कहता हूं कि आप बेजिज़क अप्लिकेशन करिए नागरिक्ता प्राप्त करिए आराम से करिए इससे पास् है वो आपके नाम पर ही लएगा आपके सारे काम जो है वो रिट्रोस्पेक्टिव इफेट से सुधार नीकिए इसमें कोई क्रिमनल केस का प्रोविजन नहीं सबको पाड़न दिया गया है और पाड़न ही दिये लिया है कि सरकार के कारण है देरी हुई आपके कारण नहीं हुई है मैंने अभी बेहन को पूछा कब आई या तो पचानवे मैं आई पचानवे से अब तक किस नहीं देरी की है वो तो तुरंच आती थी मैं भारत की नागुरिक बनूँ अगर किस नहीं बन नहीं है सरकार नहीं है इसलिए सिटीजन्सिप एमेन्मेंट एक लाना पढ़ा और अठासी परिवार माभारती के परिवार बनकर हमारे भाई बेन बेनकर हमारे साथ सर्मान के साथ और मैं आज अभी करना चाहता हूं देश भड़ के सरनार्थी भाईयों बेरों को किसी कोई भी गुम्रा करे कोई भी पार्टी करे मैं पार्टियों का नाम नहीं देना चाहत वगर आप मत मानिये गा एक कानून आपको न्याय देने के लिए है आपके साथ जो अत्याचार हुए है इसकी शमा के साथ परिमारजन के लिए आपको सन्मान देने का कानून है जो विभाजन की विभी सिका को जहले हैं और बाद में भी जो वहां रहें आज हमें पूछते थे संचत्यों जो विपक्स की मित्रत क्यूं यह कानून क्यूं ऐसा है मैं आज उनको कहना चाहिए जो विभाजन हुआ तब बांगलादेश में 27 प्रत्रत हिंदू था 27 प्रतिस आज 9% आज 9% कहा गया जब और्य धर्मपरिवर्तन करा utilized इसाइस प्रतिसद हिंडू था या तो यहां आए त 46 मेर यह दर्म परिवर्तन क क्या उनको अपनी इच्छा के अनुसार अपने धर्मों के जीने का अधिकार नहीं है क्या है अगर पडोस के देश में अपने स्वमान के साथ जी नहीं सकते हमारी सरण लेकर आते हैं तो हम क्या करें हम मुकदर्सक बनकर बैठ नहीं सकते यह नरेंद्र मोदी सरकार है आपको न्याहि मिलेगा और जरूर नहीं और सालों से इस सरनार्थियों की मात थी 19 में मोदी जिने अपनी धर्ड राजनिती की इच्छा सकती के कारणे फैसला दिया कानून पारित हुआ आंदोलन हुए कुछ जगे इंसक गटनाय भी हुई जो हुआ हुआ अंतत तो गत्वाज चौबीस के चुनाओं के पहले हमने र राटिफिकेट भी दे दिया आप लोगे को आप सभी का रियादय से भारत माता की संतान एनाति देश में मैं स्वागत करदा हुँ और बड़े सन्मान के साथ आप जियोगे इसका मैं विश्वास भी दिदा हुआ मित्रु नरेंग्र मोदी जी जब भारत ये जनता पार्टी ने उनको देश के प्रदानमंत्रिपत के उमिद्वार के रुप में नामित किया तब मोदी जी ने इस देश की जनता को कहा था कि इस देश का लोगतंत्रब परिवारवाज से पीड़ी थे जातिवाज से पीड़ी थे तुरुष्टी करान से पीड़ी थे और ड्रश्टाचार से पीड़ी थे ये चारों नासूरों को नरेंद्र मोदी जी ने दस साल में उखाडने के लिए अधक प्रयास के परिवारवाद के खिलाब पंदर आगस को उन्होंने घोसरा की अपिल की है कैसे एक लाख विवार रागनेती में जुड़े जिनके परिवार में से कोई रागनेती में नहीं कोई रागनेती यह अपिल की है और परिवारवादी पार्टियों को घोर पराजय भी देश की जनता ने घोर पराजय दिखाया है प्रश्चाचार के खिलाब भी जन किया जातिवाद के खिलाब भी किया उन्हें ने जातिवाद के नासूर को समाप करने के लिए चार जातिया गोसित की एक गरिब एक महिला एक युवा और एक किसान एक चार जातियों में ही पूरा देश बटा हुआ है और ये चार जातियों को भी एक नए प्रकार की राजनितिक फिल सो भी उन्होंने देश के सामेर और उन्होंने तुरुष्ट्रिकर्ण की इराधनिती को भी तिलान जली दे दी इस देश के कई मसलें से अटके पड़े थे राम मंदिर का मसला अटका था साड़े 500 साल से आज भव्य राम मंदिर अवध्या में बनाने का काम पुगा है और हम जेब ने तोड़ा हुआ कासी विश्वनात का मंदिर फीर से बन गया ममत बेगडा ने तूड़ा हुआ हमारा पावगार के सक्तिपिट का भी पुंड़ धाल इस देश में त्रिपल तलाग को समाप्त करने का काम भी नरेंद्र मोधी जी ने किया आतांक की फेक्ट्री जी सोच के कारण चन्मित थी जी सोच के कारण चलती थी वो सोच को पोशन करने वाला धारा 370 नरेंद्र मोधी जी ने नाबोर कर देए और करोड़ों हिंदू सीग बहुत जीन जैन भाईयों को जो अन्याय करने वाला उनका अतिकार से वन्चीत रखने वाला कानून का संसोधन अटका था वो CAA का संसोधन भी नरेंद्र मोधी जी ने लाकर देश के अंदर एक न्याय करना चाहता हूं मैं अंत में फिर से एक बार देश भर के सरणार्थी भाईयों बेनों को अपील करना चाहता हूं ये इंडिय अलायंस एं कॉंग्रेस और उनके साथ ही गुम्रहा करंगे मत डरना मैं देश के गुरू मंत्री नाते कहता हूं आप अप अप्लिकेशन कर दो आपको न्याय मिलेगा कोई कौर्ट केस नहीं और ये तो उदान है 188 परिवार कोई कौर्ट केस नहीं हुआ नागरिक भी बन गए उनके बच्चे MLA भी बनेंगे सांसन भी बनेंगे आईएस की जो लोग गुम्रहा कर रहे हैं उनको मालूम होना चाहिए कि आप इनके साथ अन्याय करें आप में तो हिम्मत नहीं जी वोट बेंक के कारण कानून लाने की मोदी जी लाए हैं कम से कम इसका इंप्लिमेंटेंटेंशन करने का करने के लिए हमारा समर्धन करें